इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम बॉडी को किसी भी पेशन्ट को ख़डा करकर किन-किन चीजों को डाइग्नोस कर सकते हैं यानि कि आपके पास जब केशेंट आये तो आपको सीधा खड़ा होने के लिए कहिए और सीधा खड़ा होकर आप भुषारी चीजों को डाइग्नोज कर सकते हैं आइए देखते हैं जैसे माल लीजे कर मैं इनको डाइग्नोज कर रहा हूं पेरोग के अंगुथों को एक साथ मिलाकर। आप मिलालीजिये और पेरोग को सीधा रखिए हाथों को बिलकुल भीलाशहोड दीजे कैने लोगों के एक घुटना आगे पीछह होजाता है कई लोगों को टेड़ा हो जाता है, तो आप आप 100% समझ सकते हैं, कई लोगों को गुट्ले में गएप आ जाता है, को बोलस हो जाता है, यालिकिन इस ञुट्ने धूर दूर चले जाता है यालिकिक उनको को डी जनरेशन शुरू हो गया है और ऑस्टियो और फ्राइटिस और नी आज रुपार हैं तिक दूसरा कई लोगों को टेड़े खड़े होते हैं जिसके हम प्रित की विमारी करते हैं उसको कहते हैं चेक करेंगे आदों में अगया है आप डौनो खीड़े करें ब्ल्कुल स्थी आ itu प्रैंगे इस वो ले विवादि ह DNS कहिए और इन और कि दोकी derived क्मर से backyard दोनर तरफ बरावर हो पर और यहांजासे और कि निकल बाव नक्राइब दो निकल यह तो दोंग्ली यहां से निकल जाहिए ऐसा ना हो कि यहां से मेरा हाथ पुरा निकल लिया और यहां से एक उंगल निकल रही है इसका मतलब यह है कि यहां कम गैप है और यहां गैप जादा है इसका मतलब यह है कि इनकी इस्पाइनल बिल्कुल सीधी नहीं है या इनको frozen shoulder यानिकी कंदे में कहीन अगर कोई खिचाव है या इनको survival से related problem है तो जब हाथ उपर नीची हो जाए यानिकी हाथ की gap हो जाए जैसे माल लीचे इनका ऐसे हो जाए और यहाथ ऐसे रहे तो यहाँ gap जादा है यहाँ कम है तो उस condition में shoulder यानिकी के shoulder की moment कहीन अगरी stiff आ रही है तो वहाँ से हम shoulder पर काम करेंगे shoulder का diagnose करेंगे और 100% इनके हाथ की moment अगर ऐसे patient की है तो यह normal moment करेगा हाथ और यह abnormal यानिकी कहीना कहीन इनको pain आएगा moment में कई लोग खड़े होते हैं जैसे एक अंदा उपर की ऐसे ऐसे खड़े होंगे यह जो खड़ा है यह जो खड़े हो रहे हैं इस condition में मतला इनकी spine की alignment बिल्कुर ठीक नहीं है अब इस condition में को satiica pain भी हो सकती है इस condition में इनको cervical pain भी हो सकती है तो इस condition में इनको बोलते हैं जै टिल्ट हो गए है तो टिल्ट की condition को नीरो थेरपी में हम सुपरफाइस treatment देकर सुधातर का treatment देकर या हम neutral formula देकर या हम multivitamin formula देकर इसको ठीक कर सकते हैं अब पीछे हो जाएगा माल लीजे इनके spinal में pain है यानि अगर इनको यहाँ pain है इसका effect यहां पूरे एरिया में जाएगा यानि कि यहाँ pain है तो यह area सारा stiff हो जाएगा हातों में numbness जा सकती है कि उस cervical की वज़े से हातों में सुनपन आ सकता है cervical की वज़े से हातों में चिटी-चिटी कार सकती है cervical की वज़े से अगर इनका उठाओगा यह भाग उपा की तरफ जादा है जैसे यह सीधा कर रहे हैं और तभी यह उठाओ गया है यहां पर उठाओगा है तो इसका मतलब यह है कि इनका posture इनक कमर सीधी करकर तरफ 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 जाती है और यह posture बिगड़ जाता है इसकी वज़े से आपको starvital में चक्कर वगरा आ सकते हैं अगर यहां पेन है इतने एरिया में पेन है किसी वे बर्डी प्राम है तो इसका मितलब यह है कि आपको लंग्स से रिलेटी डिजीज दो सकती है तो पुकि इतने एरिया का काम है आपको लंग्स को दोनों को प्रोपर तरीके से ब्लड सप्लाई पहुंचागा इसके बाद में अगर मिडल बैक पेन में किसी भी बर्डी प्राम है तो इसका मतलब यह है कि इनको डाजेस्टिव सिस्टम से रिलेटी प्रोपर तरीके से करना इसलिए हम निरोधर के टी एट प्रास देते हैं पैंक्रियास के लिए जैकि पैंक्रियास आगे है और हम कहां ट्रिक मंदर रहे उसके ठीज पीछे को कि टी एट का मतलब है कि टी एट और टी नाइन से जो दर्व निकलती है वो पैंक्रियास को ग्रेस अप्लाई अगर यहां पैन है इसका मतलब यह है कि अगर यहां पैन है तो इसका इफेक्ट आपको दोनों पैरों में भी जा सकता है अगर आपको यहां पैन होगा तो आपको स्टाइटिका में पैन आ सकता है अगर आपको यहां दर्द होगा तो दोनों पैरों में जंजनाट जा सकते अगर आपको यहां पेन होगा तो आपके घुपनों में तर्ड हो सकता है अगर आपको यहां पेन होगा तो आपको ताफ मसल्स में पेन हो सकता है यानि कि उसका लिंग आपके इस वर्टिवरा से इस मंद को से है अगर आपको यहां कोई दिक्कत है तो इसका लिंग यानि कि S S4, S5, S3, S2, S4, S5 में अगर कहीं मन के में जड़ है तो आपको जनेटिकल टिशॉर्टर का मतलब की आपको एरिप्रोडेक्टिव और्गेंस में पें हो सकता है जैसे आपको वैजाने के आज़ सबस्क्राइब हो सकता है आपको यूट्रेस के आज़ सबस्क्राइब में पे अगर आपको यहां इस एरिपर पें पर भी है बैठने से आपको यहां ड़था रहा है इसका मतलब है कि इसका इफ्वेक्ट आपके आगे वाले जनेत्र और वागेंस में भी जास्ता है इस पूरी इस्पाइन का काम ही यह है कि आगे वाली पूरी बॉड़ी को ब्लड सप्लाई केवल इतने एडिय से होती है यानि कि केवल आपके पैर के एंगुद्धु को भी अगे ब्लड सप्लाई पहुचानी है तो यहीं से जाएगी ही तो इस कमर का इस पूरी रिण के हडी का काम है जितना भी आगे आपको जितना भी भाग लिखाए दैजिए रहा है इन सब को ब्लड सप्लाई के वल इतने 31 मनकों से ही जाती है तो ये 31 मनकों का अपनी जगाह पर बोना प्रोपर तषी से ब्लड सप्याने हर नर्व का अपना काम करना यह जरुदी है इस तरीके से हम हर मनक Indian हो कहिल बेन है तो उसका मतलत है कहिना कहिल बलड सप्याई है फिरशफ भी जा रही हुदा इस तरीके से हम बाडी को देखकर, हम किसी को भी खड़ा करकर, किसी बाडी को टच करकर, किसी बाडी के ग्याप को देखकर, किसी की बाडी को बैलेंस को देखकर, हम एक अंदा जल लगा सकते हैं, और कन्फर्मेशन के लिए आप टेस्टिंग करा सकते हैं, तो इस तरीके से बोड़ी को देख करें हम बोड़ी का डायोज परसे होगे